Ranawat Diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ, हस्तमैथुन चिंता विकृति वो व्यक्तित्व होता है जो हस्तमैथुन के कारण चिंताएं होती हैं, पर उसे पता नहीं होता है कि हस्तमैथुन के कारण उसे चिंता है, उसे डर है, उसे भय है। वो चिंता जब सामाजिक स्तर पर जाता है व्यक्ति और सामाजिक स्तर पर उसे आने जाने में वो चिंताएं दुगनी हो जाती हैं। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं डॉक्टर रघुनाथ सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ मनोवैज्ञानिक वो समस्या जो हस्तमैथुन के करने वाले जो व्यक्ति होते हैं, जो लड़के होते हैं, उनमें एक चिंता होती है और सामाजिक स्तर पर जब भी जाते हैं तो वहाँ पे हमेशा भयभीत और चिंतित रहते हैं। अक्सर ये देखा गया है कि वो लोग जब कहीं किसी अग्रपंक्ति में बैठना हो तो कोशिश ये करते हैं आगे बैठने की बजाय पीछे बैठने का प्रयास करते हैं, और अगर मंच पर बैठने के लिए कहा जाए तो शायद ना ना करते ही रहेंगे, जाने में असमर्थ महसूस होते हैं। इसलिए ये मेरा मानना है, अनुसंधान यही कहता है कि इन लोगों में संज्ञानात्मक जो एक गलत डर बैठ गया है वो डर निरंतर रहता है, जिसकी वजह से वो व्यक्ति आगे बैठने में शर्म महसूस करता है, डर रहता है और उसे वहाँ चिंताएं बढ़ जाती है। जब भी ऐसा कहीं माहौल हो, निमंत्रण हो, तो उस समय बचने का प्रयास करता है कि ये मेरे लिए दुखदाई है, कह नहीं पाता, शर्म करता है, जिसका कारण यही है कि उसकी चिंताएं वहाँ पर दुगनी हो जाती है। ये विकार ठीक किया जा सकता है। ये एक मनोवैज्ञानिक समस्या है जिसके पीछे मूल कारण एक हस्तमैथुन है। अगर उसको सुधार दिया जाए और इसके साथ में उसमें जो नया एक प्रकार से सीख और सूझ देनी पड़ती है, जिससे व्यक्ति में वो डर, भय, चिंता निकल जाती है और सामाजिक स्तर की जो चिंताएं होती है उसे समाज में कहीं आना जाना तो वहाँ पे वो कष्ट महसूस नहीं होते हैं जब एक मनोवैज्ञानिक परामर्श दे देता है। इसलिए ऐसे लोगों को साइकोलॉजिस्ट के पास में वो काउंसलिंग लेने की ज़रूरत है, जिससे उनके अंदर जो सामाजिक स्तर पर आने जाने की चिंताएं हैं वो चिंताएं दूर हो सकती है। इसी प्रकार से अगर कोई पीड़ित हो, टिप्पणी करेंगे, सार्थक टिप्पणी का जवाब दूंगा, बाकी टिप्पणियों पर जवाब देने में असमर्थ हैं। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपने निकट मनोवैज्ञानिक से संपर्क करते रहें।